में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Rivaban 20 Tablet एक दवा है जिसे एंटीकोगुलेंट या ब्लड थिनर के नाम से जाना जाता है। यह रक्त के थक्कों को रोकने और उनका इलाज करने में मदद करता है। इसका उपयोग स्ट्रोक और दिल के दौरे के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है। यह आपके पैरों, फेफड़ों, मस्तिष्क और हृदय की नसों में थक्का बनने से रोकता है और उसका उपचार करता है। Rivaban 20 Tablet का इस्तेमाल आमतौर पर अनियमित दिल की धड़कन, एट्रियल फाइब्रिलेशन वाले मरीजों में थक्का बनने से रोकने के लिए किया जाता है। यह उन लोगों में थक्के बनने के जोखिम को भी कम करता है जिनकी घुटने या कूल्हे की रिप्लेसमेंट सर्जरी हुई है। इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए और हर दिन एक ही समय पर लेना सबसे अच्छा है। आपको इस दवा को कई वर्षों तक लेने की आवश्यकता हो सकती है, यहाँ तक कि कुछ मामलों में जीवन भर के लिए भी। अपने डॉक्टर के मार्गदर्शन के बिना इसे लेना बंद न करें या खुराक में बदलाव न करें। यह आपको जल्दी से दिल का दौरा, स्ट्रोक या घनास्त्रता, रक्त वाहिका के भीतर रक्त के थक्के का निर्माण होने के जोखिम में डाल सकता है। आप अपनी जीवनशैली में बदलाव करके, जैसे धूम्रपान न करना, स्वस्थ आहार खाना, नियमित व्यायाम करना और ज़रूरत पड़ने पर वजन कम करके रक्त के थक्के होने के जोखिम को कम कर सकते हैं। Rivaban 20 Tablet का सबसे आम दुष्प्रभाव सामान्य से अधिक आसानी से खून बह रहा है, उदाहरण के लिए नाक से खून आना या चोट लगना। यदि आप किसी भी लक्षण का अनुभव करते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर को बताएं। यदि आपको किडनी या लीवर की गंभीर समस्या है, यदि आप वर्तमान में रक्तस्राव कर रहे हैं या यदि आप रक्त के थक्के को कम करने के लिए अन्य दवाएं ले रहे हैं तो इस दवा को न लें। इस दवा का उपयोग करते समय आपको स्तनपान नहीं कराना चाहिए। अन्य एंटीकोआगुलेंट्स के विपरीत इस दवा को लेते समय नियमित रक्त परीक्षण P T I N R की आवश्यकता नहीं होती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।